जन्माष्टमी के दिन जो भोग मैंने बनाया था उसे सर्व कर रही हूँ केले के पत्ते के ऊपर, जैसे हम पहले ट्रेडिशनल वे में खाते थे। केले का पत्ता जो है वो मेरे बगीचे का ही है, वहीं से मैंने पेड़ से काट के धो के उसे डाला है। पत्ते के ऊपर सबसे पहले मैंने जो सर्व किया वो है ड्राई फ्रूट पुलाव, जो बना है काजू और किशमिश से। उसके बाद यहाँ पे डाल रही हूँ five type of fried vegetables जो भोग में मस्ट है। वो अपनी चॉइस का आप हो सकता है जो आपको पसंद है। मैंने यहाँ पे दिया है बैंगन, गोभी, आलू, कद्दू और परवल। इसे थोड़ा सा नमक और मिर्ची के साथ डीप फ्राई करके निकाला है। तो ये गया हमारा फाइव टाइप ऑफ वेजिटेबल्स। उसके साथ मैंने यहाँ पे बनाया था दम आलू, जिसमें मटर मैंने यूज़ किया है। और दम आलू भी जो है बिल्कुल प्योर वेज फॉर्म में है, इसमें कोई हम लोग भोग में प्याज या लहसुन यूज़ नहीं करते हैं। और भोग का जो बर्तन होता है वो भी बिल्कुल अलग होता है, जिसे सिर्फ हम पूजा के टाइम पे निकाल के यूज़ करते हैं। उसके साथ ही मैंने यहाँ पे बनाया था पनीर आलू की सब्ज़ी, जो थोड़ा सा उसमें ग्रेवी रखा था ताकि वो हम आराम से पुलाव के साथ खा सकते हैं। उसके बाद मैंने भगवान जी को जो चढ़ाया था वो है दो टाइप का मिठाई, एक था आम संदेश और एक था काजू कतली। ये दोनों भी भगवान जी का प्रसाद है। और बनाया था खीर, उसे भी मैंने इसी आ, केले के पत्ते के ऊपर सर्व किया। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। और इस तरीके से हमने इस बार भोग को एंजॉय किया।